हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Princewood Education में। पिछली क्लास में हमने आपको प्रधानाचार्य की भूमिका के बारे में बताया था। आज क्लास में हम आपको प्रधानाचार्य के गुण के बारे में बताएंगे। प्रधानाचार्य का पद बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। जैसा प्रधानाचार्य होगा वैसा ही विद्यालय होगा। विद्यालय का जो संपूर्ण विकास है वो प्रधानाचार्य के कुशल संचालन पर निर्भर करता है। मतलब जो विद्यालय की पूर्ण जिम्मेदारी है वो किस पर निर्भर करती है? प्रधानाचार्य पर निर्भर करती है। एक सफल प्रधानाचार्य में कौन-कौन से गुण होने चाहिए, इस प्रकार कुछ विद्वानों ने विचार प्रस्तुत किए हैं। पहला कौन से हैं? मायर्स ने एक अध्ययन द्वारा एक प्रशासन एवं नेतृत्वकर्ता के इन गुणों की पहचान की है। पहला क्या है? संप्रेषण कौशल, महत्वाकांक्षी, अंतर्दृष्टि, सहयोग, मौलिकता, अगुवाई मतलब क्या हुआ? leadership, लोकप्रियता, निर्णय शक्ति। ठीक है, तो इस तरह से मायर्स ने कौन-कौन से गुण बताए हैं? संप्रेषण कौशल, महत्वाकांक्षी होना चाहिए, अंतर्दृष्टि होनी चाहिए, सहयोग की भावना होनी चाहिए, मौलिकता होनी चाहिए, leadership होनी चाहिए, लोकप्रियता होनी चाहिए और निर्णय शक्ति होनी चाहिए। ये प्रधानाचार्य के गुण के बारे में मायर्स ने बताया है। वार्ड जी रीडर तथा ब्रे ने उत्तम व्यक्ति चरित्र की शुद्धता एवं दृढ़ता और नेतृत्व शक्ति पर अधिक बल दिया है। उन्होंने बताया है, जो रीडर और ब्रे हैं, उन्होंने बताया है कि प्रधानाचार्य एक उत्तम चरित्र वाला होना चाहिए, एक उत्तम व्यक्ति होना चाहिए, उसमें शुद्धता होनी चाहिए, दृढ़ता होनी चाहिए और नेतृत्व शक्ति अधिक होनी चाहिए, और इस पर ही उन्होंने बल दिया है। श्री एस ई ब्रे ने विद्यालय संगठन नामक अपनी पुस्तक में प्रधानाचार्य के कुछ प्रमुख गुणों का उल्लेख किया है। तो स्कूल ऑर्गेनाइजेशन बोल दें या विद्यालय संगठन बोल दें, किसने लिखी है? एस ई ब्रे ने एक पुस्तक लिखी है स्कूल ऑर्गेनाइजेशन, विद्यालय संगठन नामक अपनी पुस्तक में प्रधानाचार्य के कुछ प्रमुख गुणों का उल्लेख किया है। कौन-कौन से गुण हैं? कर्तव्य परायण, दृढ़ता, संगठन शक्ति, आत्मनियंत्रण, अपने कार्य से प्रेम, व्यापक सहानुभूति, उचित निर्णय तथा चरित्र को समझने की शक्ति। ई ब्रे ने विद्यालय संगठन स्कूल ऑर्गेनाइजेशन नामक पुस्तक में प्रधानाचार्य के कुछ गुण बताए हैं। कौन-कौन से गुण बताए हैं? कर्तव्य परायणता बताया है, दृढ़ता बताई है, संगठन शक्ति होनी चाहिए, आत्मनियंत्रण होना चाहिए, अपने कार्य से प्रेम होना चाहिए, व्यापक सहानुभूति, उचित निर्णय तथा चरित्र को समझने की शक्ति होनी चाहिए। ठीक है, प्रधानाचार्य को प्रशासक के रूप में अत्यंत गंभीर दायित्व निभाने होते हैं, इसलिए अपने महत्वपूर्ण दायित्वों को निर्वहन करने के व्यक्तित्व में कुछ विशेष गुणों का होना आवश्यक माना गया है। कौन-कौन से? व्यक्तिक गुण, प्रशासकीय गुण और व्यावसायिक गुण। ठीक है, व्यक्तिक गुण के अंतर्गत क्या आते हैं?
उच्च चरित्र आता है, उत्तम स्वास्थ्य, प्रतिभाशाली व्यक्तित्व, नेतृत्व की क्षमता, आत्मविश्वास, कर्तव्य निष्ठा, निष्पक्षता एवं न्यायप्रियता, सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार, लोकतांत्रिक दृष्टिकोण, सहसंबंध की क्षमता। तो व्यक्तिक गुण के अंतर्गत कौन कौन से गुण आते हैं? उच्च चरित्र, उत्तम स्वास्थ्य, प्रतिभाशाली व्यक्तित्व, नेतृत्व की क्षमता, आत्मविश्वास, कर्तव्यनिष्ठता, निष्पक्षता एवं न्यायप्रियता एवं न्यायप्रियता, सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार, लोकतांत्रिक दृष्टिकोण और सहसंबंध की क्षमता। प्रशासकीय गुण में क्या आते हैं? कुशल प्रशासक, लोकतांत्रिक दृष्टिकोण और प्रवीण संगठनकर्ता। नेक्स्ट है आपका तीसरा व्यवसायिक गुण। व्यवसायिक गुण में क्या क्या आते हैं? व्यवसाय में निष्ठा, सामान्य ज्ञान, व्यवसाय का ज्ञान, ज्ञान प्राप्ति के लिए उत्सुकता एवं विद्वता, कुशल प्रवक्ता और समय की नियमितता। ठीक है, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे व्यक्तिक गुण के बारे में। पहला क्या है? उच्च चरित्र। प्रधानाचार्य का चरित्र उज्जवल होना चाहिए। श्री मुखर्जी के शब्दों में प्रधानाचार्य को उच्च उत्तम चरित्र, श्रेष्ठ संयोजक, दार्शनिक दृष्टिकोण एवं कुशल प्रशासक होना चाहिए। उसका आचरण समस्त विद्यालय के मानवीय तत्वों, शिक्षक, शिक्षार्थी, प्रशासक एवं अन्य कर्मचारियों आदि के सम्मुख आदर्श प्रस्तुत कर सकता है। ठीक है, इसलिए कैसा होना चाहिए? उत्तम चरित्र का होना चाहिए प्रधानाचार्य। नेक्स्ट है उत्तम स्वास्थ्य एवं स्फूर्ति। प्रधानाचार्य का स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए। अच्छा स्वास्थ्य शारीरिक स्फूर्ति देता है। स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का वास होता है। अच्छे स्वास्थ्य एवं स्वस्थ मस्तिष्क से कार्य क्षमता में वृद्धि होती है, जिससे वह अपने दैनिक विद्यालय संचालन संबंधी क्रियाओं को रुचि एवं स्फूर्ति के साथ कर सके। इसलिए जो प्रधानाचार्य है उसका स्वास्थ्य कैसा होना चाहिए? उत्तम होना चाहिए। नेक्स्ट क्या है? प्रतिभाशाली व्यक्तित्व। प्रधानाचार्य का व्यक्तित्व प्रतिभाशाली होना चाहिए, क्योंकि प्रतिभाशाली व्यक्तित्व से विद्यालय संगठन एवं प्रशासन को सफल बनाने में सहयोग मिलता है। तो प्रधानाचार्य का व्यक्तित्व कैसा होना चाहिए? प्रतिभाशाली होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इससे क्या होता है, जो संगठन एवं प्रशासन को सफल बनाने के लिए व्यक्तित्व कैसा होना चाहिए? प्रतिभाशाली होना चाहिए। नेक्स्ट क्या है? नेतृत्व की क्षमता। प्रधानाचार्य में नेतृत्व की क्षमता होनी चाहिए। वह विद्यालय का सफल संचालक तभी बन सकता है जब समान शैक्षिक योग्यता वाले अध्यापकों, अभिभावकों एवं प्रबंधकों को उचित मार्गदर्शन दे सकें। प्रत्येक संगठन के संचालन के लिए नेतृत्व की आवश्यकता होती है। उसी तरह विद्यालय भी विद्यालय भी एक लघु संगठित समाज है। विद्यालय क्या है? समाज का लघु रूप है, जिसको चलाने के लिए एक नेता की आवश्यकता होती है और नेता वही होता है जिसमें नेतृत्व के सभी गुण हों। ठीक है, तो प्रधानाचार्य में भी क्या होनी चाहिए? नेतृत्व की क्षमता होनी चाहिए। नेक्स्ट है आत्मविश्वास। प्रधानाचार्य को अपने में दृढ़ आत्मविश्वास होना चाहिए, क्योंकि आत्मविश्वास ही सफलता की सीढ़ी है। किसी कार्य के सफल संपादन के लिए दृढ़ इच्छा शक्ति होनी चाहिए, दृढ़ आत्मविश्वास का होना जरूरी है। प्रधानाचार्य के पास यदि आत्मविश्वास एवं इच्छा शक्ति की कमी है तो वह कोई कार्य अच्छी तरह नहीं कर सकता है। इसलिए प्रधानाचार्य के पास में आत्मविश्वास भी होना चाहिए और इच्छा शक्ति भी होनी चाहिए। नेक्स्ट है कर्तव्य निष्ठता। प्रधानाचार्य को कर्तव्यनिष्ठ होना चाहिए। वह अपनी शिक्षाओं अर्थात जिन नियम, सिद्धांत, कानून की शिक्षा अपने सहयोगियों एवं छात्रों को देना चाहता है उसे क्रिया रूप में परिणत करना चाहिए। स्वयं उन नियमों, सिद्धांतों एवं आदर्शों पर चलकर आदर्श प्रस्तुत भी करना चाहिए। तो प्रधानाचार्य को कैसा होना चाहिए? कर्तव्य निष्ठ होना चाहिए, अपने काम के प्रति निष्ठा रखनी चाहिए। नेक्स्ट है प्रशासकीय गुण। एक कुशल प्रशासक के लिए प्रशासकीय क्षमता योग्यता का होना आवश्यक है। प्रशासक में विभिन्न प्रकार की योजनाएं बनाने, क्रियान्वित करने तथा उन्हें संगठित करने की विशेष योग्यता होनी चाहिए। तो जो एक प्रधानाचार्य को क्या होना चाहिए? एक अच्छा प्रशासक होना चाहिए ताकि वह विभिन्न प्रकार की योजनाएं बना सके, उसे क्रियान्वित कर सके और उसे संगठित करने की विशेष योग्यता होनी चाहिए। आय व्यय की विभिन्न मदों को ध्यान में रखते हुए प्रशासक को बजट तैयार करने में निपुण होना चाहिए। ठीक है, प्रशासकीय गुणों में निम्नलिखित को सम्मिलित किया जाता है। पहला क्या है? कुशल प्रशासक। प्रधानाचार्य को एक कुशल प्रशासक होना चाहिए। इसके लिए उसमें अच्छा नियोजन करने, संगठन करने, योग्य शिक्षकों तथा कर्मचारियों की नियुक्त करने की योग्यता एवं उनके कार्यों की व्यवस्था करने, समन्वय, संचालन और रिपोर्ट एवं बजट बनाने की क्षमता आदि प्रशासकीय गुणों का होना आवश्यक है। तो एक प्रधानाचार्य में कौन-कौन से गुण होना चाहिए? कार्य करने की व्यवस्था करना, समन्वय, संचालन तथा रिपोर्ट एवं बजट बनाने की क्षमता आदि प्रशासकीय गुणों का होना आवश्यक माना गया है। मुखर्जी ने कहा है कि प्रधानाध्यापक विद्यालय के आंतरिक एवं बाह्य प्रशासन के मध्य एक कड़ी है। नेक्स्ट क्या है? लोकतंत्री दृष्टिकोण। प्रशासक को लोकतंत्री दृष्टिकोण वाला होना चाहिए। विद्यालय प्रशासन को स्वतंत्रता, समानता, भ्रातृत्व तथा न्यायप्रियता के लोकतांत्रिक सिद्धांतों पर चलना चाहिए। उसे समाज की आवश्यकताओं, सांस्कृतिक मूल्यों, मान्यताओं, रीति रिवाजों इत्यादि से पूर्ण अवगत होना चाहिए। प्रधानाचार्य कैसा हो? उसे समाज की आवश्यकता के बारे में पता होना चाहिए, उसके सांस्कृतिक मूल्य के बारे में पता होना चाहिए, मान्यताएं क्या हैं, रीति रिवाज क्या हैं, इनके बारे में पूर्ण अवगत होना चाहिए। तभी वह समाज के साथ सामंजस्य स्थापित कर सकता है। और समाज के साथ सामंजस्य स्थापित करने के लिए उसको समाज की जो आवश्यकताएं हैं, सांस्कृतिक मूल्य हैं, रीति रिवाज हैं, इनके बारे में पता होना चाहिए। ठीक है, अभिभावकों एवं समाज के जो नागरिक हैं उनके साथ संपर्क करके विद्यालय को एक आदर्श रूप में प्रस्तुत कर सकता है। कौन? प्रधानाचार्य। नेक्स्ट क्या है? प्रवीण संगठनकर्ता। प्रधानाचार्य को एक कुशल संगठनकर्ता होना चाहिए जिससे वह छात्रों, शिक्षकों एवं कर्मचारियों का सहयोग प्राप्त करते हुए विद्यालय में सुव्यवस्था स्थापित कर सके। इसके लिए उसको विद्यालय संगठन के मूल सिद्धांत, समाज की जो आवश्यकताएं हैं एवं आदर्शों का ज्ञान होना चाहिए। प्रधानाचार्य को एक संगठनकर्ता होना चाहिए और उसे जो विद्यालय संगठन के जो मूल सिद्धांत हैं, समाज की जो आवश्यकताएं हैं और, और सिद्धांत और जो आदर्श हैं उन सबका ज्ञान होना चाहिए। नेक्स्ट क्या है? व्यावसायिक गुण। प्रधानाचार्य में अधोलिखित व्यावसायिक गुणों का होना चाहिए। पहला क्या है? व्यवसाय में निष्ठा। प्रधानाचार्य में अपने व्यवसाय के प्रति शिक्षकों, छात्रों तथा अभिभावकों एवं मानवता के प्रति निष्ठावान होना चाहिए। प्रधानाचार्य का योग्य होना और चरित्रवान होना ही पर्याप्त नहीं है, ना ही अच्छा प्रशासक, बल्कि व्यावसायिक निष्ठा सर्वोपरि होनी चाहिए। मतलब ये सब ये सब गुण तो उसमें होने ही चाहिए, लेकिन सबसे ऊपर होनी चाहिए व्यावसायिक निष्ठा। व्यावसायिक निष्ठा के अभाव में एक प्रधानाचार्य कभी सफल नहीं हो सकता है। प्रत्येक प्रधानाचार्य में व्यावसायिक निष्ठा होनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्या है? सामान्य ज्ञान। प्रधानाचार्य को प्रधानाचार्य को विश्व की राजनैतिक, आर्थिक, सामाजिक आदि घटनाओं का व्यापक ज्ञान होना चाहिए। उसका सामान्य ज्ञान उच्च श्रेणी का होना चाहिए। जो प्रधानाचार्य का सामान्य ज्ञान है वो कैसा होना चाहिए? उच्च श्रेणी का होना चाहिए। मतलब उसको हर विषय के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, जिससे शिक्षक उसकी विद्वता के बारे में उसका सम्मान करे। ठीक है, नेक्स्ट क्या है? व्यवसाय का ज्ञान। प्रधानाचार्य को अपने व्यवसायिक ज्ञान को नवीनतम बनाए रखने के लिए एवं उत्तरोत्तर वृद्धि के लिए व्यवसायिक साहित्य का अध्ययन करते रहना चाहिए। शिक्षण कार्य ही एक शिक्षक का मुख्य व्यवसाय है। मतलब शिक्षण कार्य करते रहना ही एक शिक्षक का क्या है? मुख्य व्यवसाय है। ठीक है, प्रधानाचार्य को एक शिक्षक के रूप में बाल मनोविज्ञान, शिक्षण कला, शैक्षिक तकनीकी, शिक्षण आव्यूह एवं सिद्धांतों का ज्ञान होना चाहिए। एक प्रशासक के रूप में विद्यालय प्रशासन एवं संगठन का ज्ञान, पाठ्यक्रम निर्माण एवं निर्धारण के सिद्धांत का भी ज्ञान होना चाहिए, तभी वह अपने प्रशासकीय पद का निर्वहन प्रधानाचार्य के रूप में कर सकता है। नेक्स्ट क्या है? ज्ञान प्राप्ति के लिए उत्सुकता एवं विद्वता। एक योग्य प्रधानाचार्य में ज्ञान प्राप्ति की लालसा होनी चाहिए। उसे अपने सहयोगी अध्यापकों से अधिक ज्ञान होना चाहिए। मतलब प्रधानाचार्य के जो सहयोगी अध्यापक हैं उससे अधिक ज्ञान किसे होना चाहिए? प्रधानाचार्य को होना चाहिए। अज्ञानी प्रधानाचार्य को अपने छात्रों एवं शिक्षकों से कभी सम्मान प्राप्त नहीं हो सकता। मतलब वह प्रधानाचार्य जिसको किसी भी विषय में नॉलेज नहीं है सही से, उसे किसी भी व्यक्ति के द्वारा या छात्र या शिक्षक किसी के द्वारा सम्मान प्राप्त नहीं हो सकता। इसलिए प्रधानाचार्य को कैसा होना चाहिए? सभी विषय का ज्ञाता होना चाहिए। उसे एक विषय का ही ज्ञाता नहीं होना चाहिए, बल्कि कई विषयों का थोड़ा बहुत ज्ञान अवश्य होना चाहिए। कुछ अन्य विषय जैसे समाजशास्त्र, शिक्षा शास्त्र, मनोविज्ञान, राजनीति इत्यादि का भी ज्ञान होना आवश्यक है।
नेक्स्ट क्या है? कुशल प्रवक्ता। प्रधानाचार्य को एक कुशल प्रवक्ता भी होना चाहिए। उसे एक प्रशासक एवं स्कूल नेता के हो स्कूल नेता होने के कारण स्कूल एवं समाज में अपने विचार को प्रकट करने का अवसर प्राप्त होता रहता है। यदि उसमें विचार प्रकट करने एवं भाषण की कुशलता विद्यमान है तो वह छात्र, शिक्षक, अभिभावक एवं अन्य नागरिकों को प्रभावित कर सकता है। तो एक प्रधानाचार्य में सबसे मुख्य होना चाहिए अपने विचार प्रकट करने की क्षमता, ठीक है। प्रधानाचार्य में भाषण की कुशलता होनी चाहिए, अपने विचार को प्रकट करने की क्षमता होनी चाहिए, तभी वह अपनी बात को शिक्षक, शिक्षक, अभिभावक और अन्य नागरिकों तक पहुंचा पाएगा, ठीक है। तो एक प्रधानाचार्य को क्या होना चाहिए? कुशल प्रवक्ता होना चाहिए। नेक्स्ट क्या है? समय की नियमितता। प्रधानाचार्य का सबसे बड़ा गुण समय के महत्व को समझना और समय का पाबंद होना है। कोई भी प्रधानाचार्य यदि समय की नियमितता का ध्यान नहीं रखेगा, स्वयं समय पर विद्यालय नहीं जाएगा, तो वह अपने अध्यापकों एवं अधीनस्थ कर्मचारियों और छात्रों को समय से विद्यालय आने की प्रेरित नहीं कर सकता है। जब वह स्वयं विद्यालय समय पर आएगा तभी तो वह शिक्षकों और छात्रों से कह सकेगा कि आप भी स्वयं, आप भी समय पर विद्यालय आएँ, ठीक है। तो इसके लिए क्या जरूरी है कि प्रधानाचार्य भी समय का समय का पाबंद हो, समय के महत्व को समझे, तभी वह दूसरों को भी समय के महत्व को समझा पाएगा, ठीक है। बालकृष्ण जोशी ने ठीक ही लिखा है कि किसी की राष्ट्र की प्रगति का निर्माण विधानसभाओं, न्यायालयों और फैक्ट्रियों में नहीं वरन विद्यालय में होता है, ठीक है। तो आज क्लास में हमने क्या-क्या पढ़ा? आज क्लास में हमने एक आदर्श प्रधानाध्यापक के गुण पढ़े, व्यक्तिगत गुण पढ़े, प्रशासकीय गुण पढ़े और व्यावसायिक गुण पढ़े। नेक्स्ट क्लास में हम प्रधानाचार्य के दायित्व के बारे में पढ़ेंगे। बीएड एंड सीटेट की सभी क्लासेस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। PDF के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। धन्यवाद, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।